Good morning friends, I am H S Aradhana. Welcome to my YouTube channel Sangyan Pratiyogi Sansthan. So friends, आज हम बात करेंगे एक सितंबर के करंट अफेयर्स की। Sangyan pratiyogi Sansthan के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और दोस्तों वीडियो को आप स्टार्टिंग में ही जैसे ही देखते हो शेयर कर दिया करो। आपके जितने भी व्हाट्सअप ग्रुप्स हैं, आपके फेसबुक फ्रेंड्स हैं और आपके रिलेटिव्स हैं, बहुत बेहतरीन मैटर आपको मिलने वाला है। एक सितंबर कट एक सितंबर current affairs by H S sir. Delhi police के नोट्स दोस्तों 11 सितंबर से मिलेंगे आपको। सभी सब्जेक्ट की बुकलेट एक साथ मिलेगी, जिसमें जीएस, करंट, कंप्यूटर, मैथ्स, रीजनिंग पूरे बेहतरीन मैटर आपको एक साथ मिलेगा। फ्रेंड्स, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की विधानसभा ने राज्य को छठी अनुसूची में लाने के लिए प्रस्ताव पारित किया है? तो दोस्तों अभी तक छठी अनुसूची में है चार राज्य, ए टी एम एम, यानी एक तो है असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम। मणिपुर नहीं है दोस्तों इसमें। तो अभी कौन से राज्य ने और प्रस्ताव पारित किया है इस अनुसूची में शामिल होने के लिए? तो दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। पहले से कौन-कौन है? असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम। अरुणाचल प्रदेश और मिल जाएगा इसमें, तो टोटल कितने हो जाएंगे? पाँच हो जाएंगे। ठीक है, छठी अनुसूची कौन से आर्टिकल के तहत है दोस्तों? आर्टिकल 244। तो देखिए हम थोड़ा सा डिटेल से देख लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश विधानसभा ने संविधान की छठी अनुसूची के दायरे में राज्य को लाने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया है। इसे गृह राज्य सरकार की ओर से विधानसभा में गृह मंत्री बमांग फेलिक्स ने प्रस्ताव पेश किया है। तो दोस्तों यहाँ के आपको गृह मंत्री भी याद रहने चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रस्ताव है। छठी अनुसूची में शामिल होने वाला पांचवा राज्य है। तो यहाँ के बमांग फेलिक्स क्या हैं? गृह मंत्री। और दलगत भावना से ऊपर उठकर सभी सदस्यों ने इसका समर्थन किया है।
अरुणाचल प्रदेश के बारे में हम बात करते हैं तो अरुणाचल प्रदेश क्या है दोस्तों? पूर्वोत्तर भारत का राज्य है, पूर्वोत्तर राज्य है भारत का। और हम बात करते हैं यहाँ के अभी आ, कौन है सीएम, कौन है दोस्तों? पेमा खांडू। और गवर्नर बीडी मिश्रा है। प्रदेश की सीमाएँ दक्षिण में असम से, दक्षिण पूर्व में नागालैंड से लगती हैं। तो दक्षिण में तो किससे लगती हैं दोस्तों? असम से। और दक्षिण पूर्व में नागालैंड से लगती हैं। पश्चिम में भूटान और पूर्व में म्यांमार और उत्तर में मैकमोहन रेखा पर चाइना से विवादित सीमा साझा करता है। ये आपको पता होना चाहिए। अब हम बात करते हैं छठी अनुसूची के बारे में। तो आर्टिकल 244 के तहत असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के प्रावधान हैं, यानी जो जनजातीय क्षेत्र हैं उनका प्रशासन। दोस्तों पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची में बस अंतर यही है। छठी अनुसूची में जो जनजातीय जो राज्य हैं उनसे संबंधित, उनके क्षेत्रों से संबंधित प्रावधान किए गए हैं, जबकि और इनको अधिक शक्ति किसके पास होती है छठी अनुसूची में? राज्यों के पास। और यहाँ पर कौन मंजूरी प्रदान करता है? गवर्नर यानी राज्यपाल। अभी कौन है अरुणाचल प्रदेश के? बीडी मिश्रा। कैपिटल क्या है? ईटानगर। ठीक है। और पेंगोंग लेक भी आपको ध्यान रखनी है। पेंगोंग लेक कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और बात करते हैं पांचवी अनुसूची में जो अधिसूचना है, मंजूरी है, वो राष्ट्रपति प्रदान करता है। आगे हम इसमें देखते हैं तो देखिए यह उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। यह स्वायत्त जिला परिषद ADC at autonomous district council के गठन के माध्यम से आदिवासी आबादी के अधिकारों की रक्षा करना चाहता है। एडीसी एक जिले का प्रतिनिधित्व करने वाले निकाय हैं जिन्हें संविधान ने राज्य विधायिका के भीतर स्वायत्तता की अलग-अलग डिग्री दी है। तो दोस्तों इसमें क्या किया जाता है, एक एडीसी बना दिया जाता है, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल यानी स्वायत्त जिला परिषद, और फिर वो राज्य के भीतर विभिन्न प्रकार के प्रावधानों के लिए अलग-अलग मान्यताएं, डिग्री वगैरह देता है। ये आपको पता होना चाहिए। तो पूरा मैटर आपको समझ में आ गया होगा। छठी अनुसूची में राज्य को इंक्लूड करवाने के लिए अरुणाचल प्रदेश ने प्रस्ताव पारित किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, मच्छरों में किस बैक्टीरिया को प्रवेश करवाने पर वह डेंगू नहीं फैला पाते? तो दोस्तों मच्छरों में एक बैक्टीरिया इंजेक्ट किया जाता है जिसकी वजह से फिर वो डेंगू नहीं फैला पाते हैं। तो बैक्टीरिया कौन सा है आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि अभी हाल ही में इंडोनेशिया में ये प्रक्रिया अपनाई गई जिससे वहाँ पर 77% जो डेंगू के मामले हैं वो डिक्रीज हुए हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये बैक्टीरिया है दोस्तों वोलबैचिया, वोलबैचिया बैक्टीरिया आपको याद रखना है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हम थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं। इंडोनेशिया में मच्छर को बैक्टीरिया से संक्रमित करके हवा में छोड़ा, 77% तक डेंगू के मामले घटे। दावा, दवा देखिए दावा क्या है, बोलबाचिया बैक्टीरिया संक्रमण फैलने से रोकता है, ये दावा किया गया है। ठीक है, इंडोनेशिया की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो और यहाँ के, यहाँ की जो कैपिटल है वो जकार्ता है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, आज तक के इतिहास में सबसे कम उम्र में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाली मैरी के लुकास रिजेन वर्ल्ड बनी है, उनकी आयु कितनी है? तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है कि सबसे कम उम्र में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, एक होता है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार, लेकिन ये बुकर पुरस्कार है ये अंग्रेजी में दिया जाता है, ये आयरलैंड या इंग्लैंड से दिया जाता है। ठीक है, तो और वो अंतर्राष्ट्रीय लेवल का होता है। वैसे तो इसमें पार्टिसिपेट पूरे वर्ल्ड के करते हैं, लेकिन ये क्या है, अलग है, ये आयरलैंड या इंग्लैंड से दिया जाता है। तो ये बुकर पुरस्कार है। तो अभी किसने जीता है दोस्तों? मैरी के लुकास रिजेन वर्ल्ड ने। ठीक है, तो सबसे कम आयु में जीता है ये, उनतीस वर्ष की। तो 2020 का बुकर पुरस्कार आपसे पूछा जाए, बुकर पुरस्कार, तो आपको ध्यान रखना है मैरी के लुकास रिजेन वर्ल्ड। ठीक है, मैरी के लुकास रिजेन वर्ल्ड। अभी अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार नहीं दिया गया है, जैसे भी वो दिया जाएगा आपको तुरंत अपडेट करवाया जाएगा। दोस्तों ये पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन यहाँ से 100% अलग-अलग एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, चाहे दिल्ली पुलिस हो या railway, NTPC, SSC, bank, UPSC, कहीं पर भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इसको हम डिटेल से देखते हैं। और 2019 के बारे में भी हम बात करेंगे। तो देखिए, नीदरलैंड की उनतीस वर्षीय मारिके लुकास रिजेनवर्ल्ड अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाली सबसे कम उम्र की लेखक बन गई हैं। यह पुरस्कार मूल बुकर पुरस्कार से अलग है, जो अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार होता है उससे अलग है। ये क्या है? अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, और एक होता है अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार, ठीक है, उससे अलग है। इसका लक्ष्य विश्व भर में अच्छे उपन्यास के अधिक प्रकाशन और उसे पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करना होता है। आगे हम बात करते हैं रिजेन वर्ल्ड की बुक्स का क्या नाम है दोस्तों? The discomfort of evening, the discomfort of evening. इसको बुधवार को विजेता घोषित कर दिया। ये ग्रामीण नीदरलैंड के कट्टर ईसाई समुदाय के किसान किसान परिवार की कहानी है। इसमें जो कट्टर ईसाई समुदाय है और गांवों में निवास करता है, वहाँ के किसान परिवार की कहानी है। नियमों के अनुसार इस पुरस्कार की इनाम राशि पचास हजार पाउंड लेखक और अनुवादक मिशेल हैचिसन के बीच बराबर बटेगी। दोस्तों यहाँ पर लेखक तो कौन है? लेखक तो है रिजेनवर्ल्ड, और जो मतलब अनुवादक है वो कौन है? हैचिसन। लेकिन पुरस्कार तो मिला है किसको? रिजेनवर्ल्ड को। और ये राशि है जो पचास हज़ार पाउंड, ये पच्चीस पच्चीस हज़ार पाउंड दोनों को बांटे जाएंगे, अनुवादक को भी, ठीक है। इस साल 124 बुक्स क्या थी, दौड़ में थी, और इनको ये पुरस्कार मिल गया। ये पुरस्कार हर वर्ष किसी भी भाषा के काल्पनिक तथा उपन्यास को दिया जाता है। काल्पनिक कथा उपन्यास होता है उसे दिया जाता है, जिसका अनुवाद अंग्रेजी में हुआ है और प्रकाशन ब्रिटेन या आयरलैंड में हुआ हो। प्रकाशन कहाँ पर हुआ हो उसका? ब्रिटेन या आयरलैंड में। अब हम बात करते हैं 2019 के बुकर पुरस्कार विजेता। तो 2019 के मार्गरेट एटवुड और बर्नर डाइन एवरिस्टो थे। कई एग्जामों में ये पूछ लिए गए थे, अभी भी ये रिपीट हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है रिजेनवर्ल्ड यानी 2020 का। 2019 का अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार। अब बात कर रहा हूँ मैं अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार की। ये जोखा अलार्थी को मिला था और सेलेस्टियन बॉडीज इनका उपन्यास था, उसके लिए दिया गया था। और ये ओमान की लेखिका है, ओमान की। तो इतना आपको यहाँ से ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा पर बुक का विमोचन किसने किया है? तो नेशनल सिक्योरिटी को लेकर जो बुक्स है उसका विमोचन किसने किया है दोस्तों? इसका विमोचन किया है मनोज मुकुंद नरवाने। ये आर्मी चीफ हैं, आपको पता होना चाहिए। राकेश सिंह भदौरिया क्या है? एयरफोर्स के चीफ हैं दोस्तों। और कर्मवीर सिंह क्या है? ये है नौसेना के चीफ। और बिपिन रावत सीडीएस हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। भारत के पहले सीडीएस बने हैं, chief of defence staff. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी परिषद की इकतालीसवीं बैठक की अध्यक्षता वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने की। जीएसटी परिषद कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों ये आता है आर्टिकल 279 ए के अंतर्गत आता है। ए और आएगा 279 ए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। जीएसटी परिषद के बारे में हम बात करते हैं तो इसका गठन कब हुआ था? 2016 में। अच्छा, राष्ट्रपति ने जीएसटी का जो 122वां संविधान संशोधन विधेयक था उसको 8 सितंबर 2016 को क्या दे दी थी? मंजूरी दे दी थी। उसके बाद ये 12 सितंबर को आ, क्या बना दी गई थी? जीएसटी परिषद बना दी गई थी। ये आपको ध्यान रखना, 12 सितंबर 2016 को ये प्रभाव में आ गया और आर्टिकल 279 ए को लागू करने की अधिसूचना 10 सितंबर 2016 को जारी की गई थी। तो ये आपको जीएसटी परिषद के बारे में पता होना चाहिए। अच्छा, जीएसटी की हम बात करते हैं तो जीएसटी भारत में लागू हुआ है 1 जुलाई 2017 को और एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन, एक सौ बाईसवां विधेयक था और संविधान संशोधन एक सौ एकवां था दोस्तों। ठीक है, ये भी आपको कंफर्म पता होना चाहिए। बात करते हैं अभी तक भारत के संविधान में 103 संविधान संशोधन हुए हैं, जो 103वां है ईडब्ल्यूएस के आरक्षण को लेकर, यानी जो सवर्णों को सवर्णों को जो आरक्षण दिया गया है उसको लेकर के। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कैडेटों के लिए online app DG NCC launch किया है। क्या नाम है दोस्तों? डीजी एनसीसी। एनसीसी की स्थापना कब हुई थी ये आपको बताना है। तो दोस्तों एनसीसी की स्थापना हुई थी अप्रैल 1948 में। और इसके अभी वर्तमान में डीजी कौन है, डायरेक्टर जनरल कौन है दोस्तों, महानिदेशक, ये है राजीव चोपड़ा। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, ये आपको पता होना चाहिए। और मोटो क्या है, इसका जो ध्येय वाक्य है वो है दोस्तों एकता ही अनुशासन। तो देखिए ये हम पॉइंट कुछ देख लेते हैं। महानिदेशक राजीव चोपड़ा है एनसीसी के, नेशनल कैडेट कोर के। मोटो है एकता ही अनुशासन, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। इतना आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सेवन, लघु एवं कुटीर उद्योग कब मनाए, दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों लघु एवं कुटीर उद्योग दिवस 30 अगस्त को मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट, विश्व के एकमात्र गेंदबाज जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लिए हैं। तो 500 विकेट लेने वाले दोस्तों वेस्ट इंडीज के ऑलराउंडर हैं ड्वेन ब्रावो, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन हमने आठ आज शामिल किए हैं, बेहतरीन क्वेश्चन है, अच्छे से आपको तैयार करना है। इसके बाद हम बात करते हैं डिटेल से जो खबरें हैं उनके बारे में। तो देखिए हम सबसे पहली बात करेंगे अफ्रीकन बाओबाब। अफ्रीकन बाओबाब के बारे में बात करेंगे दोस्तों। ये एक पेड़ है, पेड़ का नाम है अफ्रीकन बाओबाब। दोस्तों इसमें 168 गुणसूत्र देखे गए हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं। हाल ही में साइंटिफिक रिपोर्ट जर्नल में प्रकाशित एक शोध में बताया गया कि अफ्रीकन बाओबाब नामक वृक्ष में एक सौ अड़सठ गुणसूत्र होते हैं, जो आने वाले समय में आनुवंशिकी अध्ययन, संरक्षण एवं कृषि उद्योग उद्देश्यों के लिए महत्वपूर्ण जानकारी दे सकते हैं। आगे हम बात करते हैं अफ्रीकन बाओबाब के बारे में, थोड़ा और देखते हैं। तो देखिए अफ्रीकन बाओबाब का वैज्ञानिक नाम है दोस्तों एडानसोनिया डिजिटाटा। एडानसोनिया डिजिटाटा। दोस्तों ये बेहतरीन एग्जाम पूछे जा सकते हैं, यूपीएससी जैसे में, हल्के एग्जाम में नहीं पूछेंगे। और इसे ट्री ऑफ लाइफ भी कहा जाता है। अफ्रीकन जो बाओबाब है इसे ट्री ऑफ लाइफ भी कहा जाता है, यानी पेड़ का जीवन।
आगे हम बात करते हैं तो देखिए, बाओबाब वृक्ष एक हज़ार से अधिक वर्षों तक जीवित रह सकता है और ये भोजन पशुओं के लिए चारा, औषधीय यौगिक एवं कच्चा माल प्रदान करता है। ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट खबर की बात करते हैं तो राष्ट्रीय खेल दिवस 2020 बेहतरीन टॉपिक है दोस्तों, अच्छे से समझना है क्योंकि यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनेगा। तो देखिए, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर। ठीक है, तो देखिए हम इसको डिटेल से देखते हैं। प्रत्येक वर्ष उनतीस अगस्त को हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद की जयंती को भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के तौर पर मनाया जाता है। और देखिए, मेजर ध्यानचंद के बारे में आपको ध्यान से समझना है कि दूसरे विश्व युद्ध से पहले मेजर ध्यानचंद ने वर्ष 1928 में एम्स्टर्डम ओलंपिक, 1932 में लॉस एंजल्स, 1936 में बर्लिन में लगातार तीन ओलंपिक खेलों में हॉकी के क्षेत्र में भारत का प्रतिनिधित्व किया और तीनों बार देश को स्वर्ण पदक दिलाया। तो बेहतरीन प्लेयर थे, हॉकी के जादूगर कहे जाते थे, ये आपको ध्यान रखना है। वर्ष 1956 में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था मेजर ध्यानचंद को। आज उनके नाम पर ही खेल पुरस्कार दिया जाता है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए नेक्स्ट देखते हैं, मेजर ध्यानचंद की जयंती के दिन ही खेल जगत में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों से सम्मानित किया जाता है। इसके तहत भारतीय खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, खेल जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है दोस्तों राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार आदि प्रदान किए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इसी में वर्ष 2020 के लिए भारत के सर्वोच्च खेल रत्न पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से रोहित शर्मा जो चौथे क्रिकेटर हैं, मैं पहले बता चुका हूँ, Manika Batra table tennis, Vinesh Phogat wrestling, Rani Rampal hockey, Mariam Mariyappan Thangavelu para athlete को सम्मानित किया गया। ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से। ये सारे नाम इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद हम बात करते हैं, हाल ही में युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्री ने राष्ट्रीय खेल <clears throat> सॉरी, एवं साहस पुरस्कार को सात श्रेणियों में से चार श्रेणियों में पुरस्कार की राशि बढ़ा दी गई है। दोस्तों, सात श्रेणियों में क्या दिया जाता है? खेल एवं साहस पुरस्कार, जिनमें से चार श्रेणियों में क्या कर दिया गया है? पुरस्कार की राशि बढ़ा दी गई है। ये भी पूछा जाने योग्य है इस बार। तो देखिए, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में पहले साढ़े सात लाख रुपए दिए जाते थे, अब पच्चीस लाख रुपए कर दिए गए हैं। ध्यान से समझ लेना। और राजीव गांधी खेल रत्न, जिसे आधिकारिक तौर पर स्पोर्ट्स एंड गेम्स में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के रूप में जाना जाता है, भारत के गणराज्य का सर्वोच्च खेल सम्मान है। भारत का सबसे बड़ा खेल सम्मान राजीव गांधी है। इसमें अब पच्चीस लाख रुपए दिए जाते हैं और साढ़े सात लाख रुपए पहले दिए जाते थे। इसकी शुरुआत 1991 और 92 में हुई थी। नेक्स्ट बात करते हैं तो खेल मंत्रालय के द्वारा ये प्रतिवर्ष दिया जाता है। आगे बात करते हैं जिन जिन में परिवर्तन हुआ है वो देख लेते हैं। अर्जुन पुरस्कार में पहले पाँच पाँच लाख रुपए दिए जाते थे, अब वो पंद्रह पंद्रह लाख रुपए कर दिए गए हैं। और द्रोणाचार्य पुरस्कार में पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार और मेजर ध्यानचंद पुरस्कार में पहले पाँच पाँच लाख रुपए दिए जाते थे, अब दस दस लाख। तो आपको ये चारों कैटेगरी याद रखनी है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में पहले साढ़े सात लाख रुपए दिए जाते थे, अब कितने दिए जाएंगे? दिए जाते हैं दोस्तों, दे दिए गए हैं पच्चीस लाख रुपए प्रति जो भी राजीव गांधी जिसको पुरस्कार दिया जाएगा। और द्रोणाचार्य में पाँच पाँच लाख रुपए पहले, अब दस दस। मेजर ध्यानचंद में भी अब दस दस हो गया है, पहले पाँच पाँच थे। और इससे पहले एक और था दोस्तों, अर्जुन पुरस्कार में पहले पाँच पाँच लाख रुपए दिए जाते थे, अब कितने दिए जाएंगे? पंद्रह पंद्रह लाख। ठीक है, अब हम बात करते हैं दोस्तों ओणम। ओणम फेस्टिवल की बात करते हैं जो कहाँ पर मनाया जाता है? केरल में। तो भारतीय उपराष्ट्रपति ने ओणम की पूर्व संध्या पर एक संदेश के माध्यम से देशवासियों को क्या दी है? बधाई दी है। ये दोस्तों ओणम फेस्टिवल केरल में मनाया जाता है और मलयालम भाषा बोलने वाले हिंदुओं का ये प्रसिद्ध फेम त्यौहार है, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए हम यहाँ पर देख लेते हैं। केरल के महान शासक राजा महाबली की याद के सम्मान में ओणम त्यौहार मनाया जाता है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है, केरल के शासक थे प्रसिद्ध शासक महाबली, उनकी याद में ये मनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, केरल का सबसे लोकप्रिय नेक्स्ट देखते हैं इसमें, केरल का सबसे लोकप्रिय पर्व ओणम प्राय सितंबर माह के पहले पखवाड़े में मनाया जाता है। दोस्तों ये सितंबर माह के पहले पखवाड़े में मनाया जाता है और ये राज्य का कृषि पर्व कहलाता है। इसे मुख्य रूप से मलयालमी हिंदू मनाते हैं। तो इसको कौन मनाते हैं दोस्तों? मलयालमी हिंदू, ये आपको ध्यान रखना है। और ये ओणम कैलेंडर का जो पहला महीना होता है, जो ओणम मलयालम कैलेंडर है, उसका पहला महीना होता है चिंगम। चिंगम में शुरू होता है दोस्तों, इसलिए इसे मलयालमी हिंदुओं का नववर्ष भी कहा जाता है। दोस्तों ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि मलयालमी हिंदुओं का नववर्ष कौन सा होता है? ओणम फेस्टिवल, ठीक है। और ये चिंगम महीने में शुरू होता है, चिंगम, ये आपको ध्यान रखना। लगभग 10-12 दिन ये चलता है और पहला और आखिरी दिन सबसे महत्वपूर्ण होता है इस फेस्टिवल का। आगे हम देखते हैं दोस्तों, तो ये त्यौहार असुर राजा महाबली के पुनः घर आगमन का भी प्रतीक है। ओणम पर 26 पकवानों वाले सद्या को केले के पत्ते पर खास तरीके वे क्रम में परोसा जाता है, जिसे सद्या थाली कहते हैं। केले के पत्ते पर 26 प्रकार के पकवान रखे जाते हैं, जिसे क्या कहा जाता है? सद्या थाली। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए महाभोज को ओणा सद्या कहा जाता है। ये ओणम का सबसे महत्वपूर्ण आयोजन होता है। ओणम के दिन पारंपरिक खेलों, संगीत और नृत्य का आयोजन होता है। जैसे एक पुलिकली डांस होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। और एक अरनमूला नौका दौड़ होती है दोस्तों, अरनमूला नौका दौड़। अच्छा, पुलिकली डांस के बारे में पहले बता चुका हूँ, इसलिए उसको मैंने आगे बढ़ा दिया, स्किप कर दिया। अरनमूला नौका दौड़ की बात करते हैं तो अरनमूला नौका दौड़ केरल की सबसे प्राचीन नौका दौड़ प्रतियोगिता है, जिसे ओणम अगस्त सितंबर के दौरान आयोजित किया जाता है। ओणम के दौरान इसको क्या किया जाता है? आयोजित किया जाता है। यह केरल के पथन मथित्ता, ये केरल के पथनमथिट्टा जिले में पंपा नदी में श्री कृष्ण और अर्जुन को समर्पित पार्थ सारथी नामक हिंदू मंदिर के समीप मनाया जाता है। ठीक है, कृष्ण जी के मंदिर है पार्थ सारथी, वहाँ पर इसको मनाया जाता है। आगे बात करते हैं तो देखिए, इस त्यौहार में गायन करते हुए दर्शकों के बीच शोर शराबा के बीच सांप की आकृति वाली नौकाओं को जोड़े में दौड़ाया जाता है, दो दो करके जोड़ा दौड़ाते हैं दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं सेतुरंजी और भादर बाँध। दोस्तों ये गुजरात के बाँध हैं, सेतुरंजी और भादर बाँध। ये सौराष्ट्र क्षेत्र में स्थित हैं ये दोनों बाँध, और यहाँ पर सौराष्ट्र में बहुत अधिक क्या हुई है, बारिश हुई है, इस कारण इनके पानी को क्या छोड़ा जा रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए आपको ध्यान रखना है यहाँ पर तीस अगस्त तीस अगस्त 2020 को गुजरात सरकार के सिंचाई विभाग ने अत्यधिक वर्षा के कारण सौराष्ट्र क्षेत्र में स्थित शैतरुंजी और भादर बांधों से अत्यधिक मात्रा में जल का निर्वहन किया है। इसी में थोड़ा सा और देख लेते हैं। तो देखिए शतरंज ओलंपियाड की बात करते हैं तो 30 अगस्त 2020 को भारत ने पहली बार शतरंज ओलंपियाड जीतकर इतिहास रच दिया है। यहाँ पर भारत और रूस क्या रहे थे, संयुक्त विजेता रहे थे, इसलिए आपको ये बात ध्यान रखनी है। पहली बार शतरंज ओलंपियाड जीता है भारत। नेक्स्ट बात करते हैं तो देखिए ई मार्केट प्लेटफॉर्म, तो ये दोस्तों यूएई संयुक्त अरब अमीरात ने क्या किया है, कृषि जीन्स के कारोबार के लिए एक नई पहल शुरू की है, ई मार्केट प्लेटफॉर्म। नेक्स्ट बात करते हैं भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, उनका निधन हो गया 31 अगस्त 2020 को। तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है। तो ये आज का यानी एक सितंबर का ज़बरदस्त करंट अफेयर्स था। आपको यदि आप चैनल पर नए हो और आपको जानकारी बेहतरीन लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और सिक्सटी डेज चैलेंज में भी आप जुड़े रहिए। उसकी दो तीन दिन से क्लास नहीं हो रही है, लेकिन आज शाम को क्लास होगी। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।